हे गाइस, सभी मेरे प्यारे व्यूअर्स का वेलकम है अपने इस खास सेशन में, जहां पे हम करते हैं Newspaper के फ्रंट पेज को कवर। आप भी इस सेशन को कर सकते हैं 15 से 20 मिनट में हर रोज। मैं इसीलिए खास करके इस सेशन को लेकर के भी आता हूं ताकि आपको सही टेक्निक मालूम चले रोज रीडिंग करने की। आज क्या करेंगे, सारी हेडलाइंस आपको करवाऊंगा मैं हर बार की तरह, जैसे ये वाली हेडलाइन है, ये वाली हेडलाइन है, ये वाली हेडलाइन है। आप इन हेडलाइंस के बाद एक बड़ा आर्टिकल मेरे साथ करेंगे। देखिए, इस सेशन से आपको उतना फायदा चाहे ना मिले, लेकिन अगर आपने प्रैक्टिस को इनकलकेट कर लिया अपने अंदर फ्रंट पेज को पढ़ने की, तो आपको बहुत फायदा मिलेगा, है ना। मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूं हर रोज 15 से 20 मिनट इस काम को आप अपने घर में करें। चलिए शुरू करेंगे पहली हेडलाइन से, सी सॉ डे। ये ऊपर आप देख रहे हो ना, जस्ट अ मिनट, देखो see saw day, see saw day as Covid rules show slow Bihar counting well into night. ये सीसॉ क्या होता है? देखो सीसॉ होता है एक झूला। कौन सा वाला झूला? जहां पे एक तरफ आप और एक तरफ आपका दोस्त बैठ जाता है। जब आप ऊपर होते हो तो वो नीचे होता है, जब वो ऊपर होता है तो आप नीचे होते हो। समझ रहे हो ना? उस झूले को हिंदी में नहीं मालूम मुझे क्या कहते हैं, लेकिन उसको कहते हैं सी सॉ इंग्लिश के अंदर, ठीक है ना। तो कह रहा है ऐसा ही रस्सा कशी भरा दिन था, सी सॉ वाला डे था। कभी महागठबंधन ऊपर, कभी आरजेडी ऊपर, कभी बीजेपी ऊपर, है ना। तो ऊपर नीचे का गेम चलता रहा पूरा दिन। तो कह रहा सी सॉ डे था, जैसे ही कोविड रूल्स ने स्लो कर दिया बिहार में वोटों की गिनती को, बिहार इलेक्शन काउंटिंग को, और कहां तक? वेल इनटू नाइट, बहुत अच्छे से वेल रात तक, है ना, रात के अंदर तक। तो आधी रात तक काउंटिंग चलती रही। इस तरह से एक सी सॉ डे, डे जो है ना हमको देखने को मिला बिहार के अंदर। NDA back, Nitish dented alliance. कह रहा है एनडीए बैक हो गया, एनडीए फिर से आ गया है, नीतीश ने डेंट कर दिया है अलायंस को। अलायंस का मतलब होता है गठबंधन। अब ये कौन सा अलायंस है? बात जब, जब मेरे हिसाब से तो बात जो है महागठबंधन की हो रही है, एमजीबी की हो रही है, है ना। तो नीतीश ने डेंट कर दिया, कमजोर बना दिया महागठबंधन को, अलायंस को। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरी हेडलाइंस की तरफ। ये सिंपल थी, है ना। हम्म, अब मैं क्या करता हूं, थोड़ा सा जूम इन करता हूं ताकि आप पढ़ पाओ क्या कहना चाह रहा है, है ना। इस वाली हेडलाइन को देखो। बट बिफोर वी बिगिन मैं आपको बता दूं, देखिए आप यूट्यूब पे मेरे लेक्चर्स लेते हैं, ऐसी एक ऐप है खबरी, खबरी है ना। खबरी के ऊपर आपको मेरे ऑडियो लेक्चर्स मिलते हैं 2 मिनट के 3 मिनट में, जिसमें आपको ऑडियो होगी, साथ में नोट्स मिल जाएंगे कमेंट सेक्शन में। तो इस पे हमने Grammar कोर्स शुरू किया हुआ है, 6 पार्ट्स उसके आ चुके हैं, जिसमें मैं आपको 2 से 3 मिनट में Grammar रूल्स करवाता हूं। तो 100 Grammar रूल्स का हमारा टारगेट है अगले 2 महीनों में, है ना। तो आप इन सारे के सारे पार्ट्स को सुन सकते हैं, 6 पार्ट्स आ चुके हैं, आगे के पार्ट्स भी आपको मिल जाएंगे। खबरी ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं, आपको साइड में दिख रहा होगा, चैनल के होम पेज से अबाउट में जाएं, सबसे लास्ट के अंदर वहां पे खबरी का लिंक रखा है, उस लिंक पे क्लिक करेंगे, ऐप आपके फोन में आ जाएगी, सभी पार्ट्स को आप जाकर के फॉलो करें। चलिए हम्म, ये जूम्ड इन है। अब कह रहे defying, defying exit polls, BJP JDU set to return, Chirag cuts their votes. कह रहे डिफाई करते हुए, डिफाई करने का मतलब क्या होता है? किसी को हराना, किसी को इग्नोर करना और किसी को डिसरिगार्ड करना। आपको आपके बॉस ने बोला सुबह 11 बजे आपको पहुँचना है, आप सवा बारह बजे पहुँचे और जाकर के अपनी सीट पे बैठ गए, है ना। आपने बॉस की आज्ञा का, उसकी जो उसने ऑर्डर दिया था उसको डिफाई कर दिया, ठीक है ना। हिंदी में इसको बोलते हैं अवहेलना करना, अगर आप हिंदी समझते हैं तो। कह रहे अवहेलना करते हुए एग्जिट पोल्स की, हराते हुए एग्जिट पोल्स को बीजेपी एंड जेडीयू जो अलाउंस है, अलायंस था, वो सेट है, अब तैयार है, रिटर्न करेगा। और चिराग ने कट कर दिया उनके वोट्स को, चिराग ने उनके वोट्स को थोड़ा सा कम कर दिया। समझ गए? सिंपल सा सेंटेंस है। डिफाई वर्ड को नोट कर लिया आपने, अवहेलना करना, डिसरिगार्ड करना, इग्नोर करना या किसी को हराना, किसी को डिफीट करना। चलो आ जाओ अगली हेडलाइन की तरफ। बहुत ईजी है ये, सिर्फ आदत की बात है। जिनकी पड़ जाती है ना आदत, वो रोज छोड़ेंगे नहीं। Newspaper का जो फ्रंट पेज है उसको पढ़े बिना वो अपना दिन शुरू नहीं करेंगे। तो आप रात में करें भले, है ना, पर कभी भी मिस ना करें फ्रंट पेज को। अब ये देखो, डिस्पाइट क्राउड्स, सिंपल हेडलाइन है, despite crowds and absence, why Tejashwi's caste plus remained his work in progress. कह रहे बावजूद भीड़ों के, क्राउड्स के, है ना, और एक एब्सेंस, एब्सेंस का मतलब होता है ना मौजूदगी, किसी चीज का ना होना। कह रहे एक बहुत बड़ा क्राउड आया उसके पास, लेकिन फिर भी उसको एक एब्सेंस मिली, फिर भी उसको वोटों में जो उसको ज्यादा वोट नहीं पड़े, है ना, उसको कोई सीट वीट नहीं मिली ज्यादा। कह रहे इन दोनों चीजों से हुआ क्या, क्यों तेजस्वी का कास्ट प्लस जो है, कास्ट प्लस का जो फॉर्मूला है, इनका खास फॉर्मूला है, वो रह गया उसका वर्क इन प्रोग्रेस। तो 2020 में नहीं, अब ये 2024 के अंदर इस काम को करेंगे, वर्क इन प्रोग्रेस है। इस साल इनका जादू नहीं चला इस जो है लोकसभा विधानसभा चुनाव के अंदर। समझ गए ना कहना क्या चाह रहा है? डिस्पाइट क्राउड्स एंड एब्सेंस, बावजूद क्राउड्स के एक एब्सेंस रही, इसको सीटें ज्यादा नहीं मिल पाई। आई गेस इसको एक ही सीट मिली है ना तेजस्वी को, तो कह रहा है, अ, अब इसका वर्क इन प्रोग्रेस है, अगले साल बाकी जो है ये सीटें लेगा 2024 के चुनावों के अंदर। अब इस सेंटेंस पे देखने वाले वर्ड्स देखते हैं। डिस्पाइट, डिस्पाइट का मतलब आप जानते हैं, बहुत कम लोग जानते हैं, डिस्पाइट और इंस्पाइट ऑफ एक ही बात है, है ना। लेकिन इसमें एक और चीज देखने वाली है, ये बात तो एक ही है, लेकिन डिस्पाइट के बाद कभी भी ऑफ नहीं आएगा। हमेशा याद रखें, डिस्पाइट के बाद ऑफ नहीं आता और इंस्पाइट के बाद ऑफ हमेशा आएगा, दोनों का मतलब एक ही है। अब देखो एक और चीज, डिस्पाइट, इंस्पाइट ऑफ, और इनका तीसरा सिनोनिम है नॉट विद स्टैंडिंग। ये कॉम्प्लिकेटेड सा वर्ड है, है ना, बहुत लोग डरते भी हैं इस वर्ड से। मैं यहाँ पे ऐसा भी लिख सकता था नॉट विद स्टैंडिंग क्राउड्स, समझ गए ना। तो नॉट विद स्टैंडिंग का मतलब यही होता है बावजूद, डिस्पाइट या इंस्पाइट ऑफ। चलो एब्सेंस वर्ड को देखते हैं, इसका मतलब होता है ना मौजूदगी। इसके दो बहुत अच्छे सिनोनिम है, वॉइड और वैक्यूम। वॉइड और वैक्यूम, वैक्यूम की स्पेलिंग को खास नोट करें, इसमें बीच में डबल यू आता है। अगर इसकी स्पेलिंग लिखने को दूँ ना मैं तो ज्यादातर लोग गलत लिखेंगे, इसमें डबल सी लगा के आएँगे, है ना।
एक्चुअल में सी नहीं, सी सिंगल आता है, इसमें जो है ना यू डबल आते हैं। तो वैक्यूम की स्पेलिंग को नोट करना, वॉइड, वैक्यूम और एब्सेंस। चलो एक और हेडलाइन देख लेते हैं। RJD alliance falls just short, alleges miscount, EC says all in order. कह रहा आरजेडी का जो अलायंस है ना, ये जो अपना तेजस्वी वाला, इसका जो अलायंस है यादव वाला, ये फॉल शॉर्ट होता है। अब इसका मतलब क्या है जी? फॉल शॉर्ट करने का मतलब है आशाओं पे खरा ना उतरना या किसी काम को पूरा ना कर पाना। जैसे मैं इसको यूज करके दिखाता हूं, मान लो सलमान की कोई मूवी है, अब सलमान का कोई फैन जो है नाराज ना हो जाए, है ना। मान लो सलमान खान की मूवी है, मैं बोल रहा हूं सलमान खान स्टारर, अब ये मूवी का नाम लिख देना, fell short of the expectations of his fans, ठीक है ना। सलमान खान की जो मूवी है, जो भी इसका नाम है, फॉल शॉर्ट हो गई, पास्ट फॉर्म में फेल हो गई, फेल शॉर्ट ऑफ हो गई, पूरा नहीं कर पाई एक्सपेक्टेशन को उसके फैंस की। तो ऐसे fall short of, fall short of, ऐसे इस जो है ना फ्रेज को यूज करते हैं। हालांकि इसने ऑफ लगा के यहाँ बताया नहीं कहां पे फॉल शॉर्ट करता है अलायंस, है ना, तो इसने पूरा नहीं लिखा। अब देखो इसने फॉल शॉर्ट तो कर ही दिया, दूसरा काम आरजेडी ने क्या किया, इसने आरोप लगा दिया मिस काउंट का। इसने कह दिया कि काउंटिंग ठीक से नहीं हो रही। ईसी कहती है कि सब कुछ इन ऑर्डर है, सबका सब कुछ जो है बिल्कुल सही है, समझ गए ना। तो ईसी कहती है सब कुछ इन ऑर्डर है, सबका सब सलीके से है, आरजेडी झूठ बोल रही है। देखने वाली चीज, फॉल शॉर्ट ऑफ आपने सीख लिया, मिसकाउंट इन ऑर्डर को देखें। देखिए जब भी कोई चीज इन ऑर्डर होती है ना वो सलीके से होती है। इसी से एक इडियम भी बनी है, एप्पल पाई ऑर्डर। इसका मतलब क्या होता है, एकदम सलीके से, जो चीज जहां होनी चाहिए बिल्कुल वहीं पड़ी हो, सजी हो, एकदम तरीके से पड़ी हो, उसको कहते हैं एप्पल पाई ऑर्डर। तो ये ऑर्डर वहीं से निकला है ना, सलीके से, है ना। अच्छा, ऑर्डर का इन ऑर्डर का एंटोनिम अगर बनाओ तो बन जाएगा डिसऑर्डर, एनार्की, केओस और पेंडेमोनियम। इस वर्ड को खास ध्यान देना और इसको भी केओस को, है ना। चारों का मतलब होता है अफरा तफरी, एकदम जो है ना चीजें जो बिल्कुल ऑर्डर से बाहर होती हैं, आउट ऑफ ऑर्डर होती हैं, उसको कहते हैं डिसऑर्डर, एनार्की, केओस या पेंडेमोनियम। चलो आगे बढ़ते हैं। ये वर्ड्स आपने देख लिए, एक दो हेडलाइंस हो रहे हैं, उसके बाद अपने करेंगे आज के मेन आर्टिकल को। ये बीच वाला ही ले लेंगे ना, तेजस्वी वाला। चलो आ जाओ, जस्ट अ मिनट। कह रहा विल नीतीश रिमेन सीएम, क्या नीतीश कुमार सीएम बना रहेगा? सिंपल सा सेंटेंस है, सवाल पूछा गया है, लास्ट में क्वेश्चन मार्क है, शुरू हो रहा है हेल्पिंग वर्ब से, इंटरोगेटिव सेंटेंस। कह रहा है क्या नीतीश बने रहेंगे CM? No doubt says BJP. BJP कहती है कोई डाउट नहीं है, बने रहेंगे। बट लेकिन voices within talk of his reduced clout, लेकिन जो वॉइसेज हैं अंदर से, जो आवाजें हैं बीजेपी के अंदर से, वो बात करती हैं उसके कम होते हुए क्लाउड की। क्लाउड का मतलब होता है प्रभाव, असर, इन्फ्लुएंस या पावर। तो नीतीश कुमार का क्लाउड जो है वो कम हो रहा है, प्रभाव कम हो रहा है, इन्फ्लुएंस कम हो रहा है। बीजेपी और एनडीए का जो अलायंस है, बीजेपी और जो इसका नीतीश का, इसके अंदर से ये आवाजें आ रही हैं इस अलायंस से कि नीतीश में उतना दम नहीं रहा।
समझ गए ना? क्लाउड वर्ड को नोट कर लें, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पावर, इन्फ्लुएंस या स्वे भी बोलते हैं इसको। स्वे का मतलब भी आपकी पावर होती है, आपका प्रभाव होता है। एक और हेडलाइन देखते हैं। हम्म, Congress the weakest link pulling MGB down losing most fights against BJP. कह रहा है कांग्रेस सबसे वीक लिंक है, सबसे वीक के लिए हमने सुपरलेटिव यूज किए द वीकेस्ट, है ना, सिंपल सी बात है। कह रहा है कांग्रेस जो है सबसे कमजोर कड़ी है, पुल कर रहा है महागठबंधन को नीचे, मतलब इसको आगे नहीं जाने दे रहा है, और कैसे लूज कर रहा है ज्यादातर फाइट्स को, और किसके खिलाफ, बीजेपी के खिलाफ। तो कांग्रेस की वजह से महागठबंधन जो है इस बार आगे नहीं बढ़ पाया, वीकेस्ट लिंक है कांग्रेस, सबसे कमजोर कड़ी है। एक इंटरनेशनल हेडलाइन है नीचे शी जिनपिंग की और मोदी की, तो ये वाली भी देख लेते हैं, फिर बढ़ेंगे अपने आज के मेन आर्टिकल की तरफ, है ना। देखो, Xi Khan watching, Modi says SCO members must respect sovereignty. कह रहा है शी मतलब शी जिनपिंग और खान मतलब इमरान खान, इन दोनों के देखने के साथ ही एक्चुअल में सेंटेंस के आगे विद होना चाहिए अगर ये आपका सही से जो है ना सेंटेंस बना होता, तो ये ऐसे बना हुआ है with Xi Jinping and Khan watching, और एक्चुअल में इनके आगे अपोस्ट्रोफी एस भी आना चाहिए। अगर वॉचिंग यहाँ पे जीरंड है तो ये दोनों पजेसिव फॉर्म में आएंगे। चलो कोई बात नहीं, समझ लेना इसको, है ना। खान के और शी के देखने के साथ ही मोदी ने क्या कहा, मोदी ने कहा कि एससीओ जो है ना, शंघाई कॉर्पोरेशन ऑफ, इसकी फुल फॉर्म देख लेना एससीओ की, है ना, शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, कह रहे जो एससीओ है उसके मेंबर्स को रिस्पेक्ट करना चाहिए सॉवरेनिटी को, संप्रभुता को। संप्रभुता क्या होती है? आपको अपने घर के सारे मामले खुद सुलझाने हैं, बाहर का कोई आके आपको नहीं बोलेगा कि आपको अपने देश में क्या करना है। That is your freedom, your sovereignty. तो शाही और जी, शाही शी और जो खान है दोनों देख रहे थे और मोदी ने ऐसा बोला भाई एससीओ के मेंबर्स को रिस्पेक्ट करना चाहिए सोवरेनिटी को, मतलब एक कटाक्ष इन पे मारा, एक सरकाजम जो है, सरकास्टिक इनका जो है स्टेटमेंट था। चलो आगे बढ़ते हैं मेन आर्टिकल की तरफ अपने आज के, है ना। अ, हम्म, अच्छा आर्टिकल है आज का, आपको चैलेंज भी करेगा। आप फ्रंट पेज पे ऐसा आर्टिकल्स कम देखते हैं ना, अच्छे से वर्ड्स आए हैं इसमें। मैं एक काम करता हूं, इसको थोड़ा सा और जूम इन कर देता हूं। अभी ये जूम्ड इन है, वंदिता मिश्रा ने लिखा है। अब क्या कह रही है ये, लमसम में, लमसम में as they say in Bihar this election verdict that made everyone count late into the evening hours is about one thing और टू। ये हिंदी और इंग्लिश का मिक्सचर है, इसलिए थोड़ा सा अजीब लगेगा। कह रहा लमसम में, लमसम का मतलब होता है टोटल, है ना। कह रहा अगर टोटल में बात करें, इन टोटलिटी बात करें, सब बातों की एक बात करें, लमसम में बात करें, जैसा कि कहा भी जाता है, एज दे से, दे से मैं बताऊंगा बाद में कैसे लिखा जाता है, अभी इसका मतलब समझो जैसा कहा जाता है, है ना। कह रहे लमसम में जैसा कि कहा भी जाता है, दे से इन बिहार, बिहार के अंदर, कह रहे ये जो इलेक्शन का वर्डिक्ट है ना, इस इलेक्शन का जो फैसला है, और कौन सा फैसला, जिसने हर एक से काउंट करवाया, जिसने हर एक से गिनती करवाई लेट तक, देरी तक, और कहां पे, इवनिंग आवर्स के अंदर, है ना, शाम के घंटों में। कह रहे ये जो वर्डिक्ट है ना, इज, देखो इसकी वर्ब है इज, ये वर्डिक्ट है बारे में एक चीज के, या यूं कह लें दो चीजों के, समझ गए ना, हिंदी में ऐसे बोलेंगे इसको आप। कह रहे लमसम में जैसा बिहारी लोग कहते भी हैं, बिहार में कहा भी जाता है, इस इलेक्शन वर्डिक्ट ने जिसने सबको लेट तक गिनती करवाई, ये बारे में सिर्फ एक या दो चीजों के ही है, तो इससे एक या दो चीजें ही सबके सामने आई। अब आ जाओ सेंटेंस पे देखने वाली चीजें। लंब सम इंग्लिश वर्ड है, ये मैं एक हिंदी वर्ड है ना, लमसम में, तो बिहार में शायद ऐसा बोलते होंगे लमसम में, है ना। लमसम का मतलब होता है इन टोटलिटी। आपने खाना खाया, आपका बिल बना, उसमें अलग अलग आइटम्स का बिल था, अलग अलग, कोई पांच रुपए की थी, कोई पचास रुपए की थी, बाद में एक मोटा बिल बना। आपने वेटर से पूछा और वेटर ने आपको एक एक चीज बतानी शुरू कर दी। आपने बोला मुझे लमसम में बताओ, मुझे लास्ट में बता दो टोटल में कितना देना है, टोटल में, और उसको थोड़ा सा राउंड करके बताना। लमसम में यही भी होता है ना, आप चीजों को राउंड कर देते हो, पंद्रह रुपए मत बोलना, या तो बीस लेना या दस लेना, तो ऐसा होता है लंब सम। इसको अपने एक और बोलते हैं, एक और वर्ड है इसके लिए, in a nutshell, in a nutshell, ठीक है ना, इन अ नटशेल। अच्छा, दे से ये क्या होता है, कहावतों के लिए हम इस फ्रेज को यूज करते हैं। जैसे दे से को मैं कैसे यूज करूंगा, they say the honesty is the best policy, ऐसा कहा जाता है, दे से ऐसा कहा जाता है कि ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है, समझ गए ना। तो दे से को हिंदी बोलते हैं ऐसा कहा जाता है। हर कहावत के आगे इंग्लिश में दे से लिखा जाता है ताकि हम ऐसा कह रहे हैं कि ऐसा कहा जाता है, है ना। ये मेक एवरीवन काउंट, ये एक पॉजिटिव वर्ब है, आपने कई बार देखी है मेरे साथ। When you make someone do something, आप उस आदमी से कोई काम जबरदस्ती करवाते हो। जैसे शी मेड मी लाफ, उसने मुझे हंसा दिया, है ना, उसने ऐसे जोक्स बोले, उसने ऐसी बातें की कि मुझे हंसी आ गई, शी मेड मी लाफ। अच्छा वैसे बोलूं, the goons made them sign the document, गुंडों ने, गून्स ने उनको डॉक्यूमेंट को साइन करने पे मजबूर कर दिया, उनसे डॉक्यूमेंट को साइन करवा लिया। तो ऐसे आप मेक नाम की पॉजिटिव वर्ब को यूज करते हो हमेशा, मेक, उसके बाद में जिससे जो काम करवाया और उसके बाद में उस काम की वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बेयर इंफिनिटिव। तो इसलिए हमने यहां लिखा है मेड समवन काउंट, ठीक है ना, सिंपल स्ट्रक्चर है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सेंटेंस की तरफ। हम्म, कह रहा है वन, पहली चीज बता रहा है, वन थिंग और टू क्या है, पहले वन, वन पहली चीज, the diminishing of Nitish Kumar. कह रहा है पहली चीज है डिमिनिश होने का काम, नीचे गिरने का काम नीतीश कुमार का, इनकी जो है अब उतना जो है स्वे, इतना प्रभाव अभी बिहार में रहा नहीं है। कह रहा है ही मे और may not be back as CM but it will not be the same Nitish Kumar.
कह रहा हो सकता है ही में, हो सकता है और ना भी हो, मे नॉट बी, हो सकता है वो बैक हो, हो सकता है वो वापस ना आए सीएम के तौर पे, लेकिन ये वैसा नीतीश कुमार सेम नीतीश कुमार अब नहीं होने वाला है। चाहे सीएम बने चाहे सीएम ना बने, पहले वाले नीतीश कुमार अब नहीं बचे हैं, जनता के दिमाग से उनका सारा का सारा प्यार अब निकल चुका है। और सेंटेंस देखो, कह रहा ही इज, इसको मैं एक फ्रेम में लेने की कोशिश करता हूं, जस्ट अ मिनट, है ना, नहीं आएगा, वैसे ही पढ़ना पड़ेगा। कह रहा he is, he is no more the shining सड़क ब्रिज साइकिल फॉर स्कूल। देखो लंबा सेंटेंस है, पढ़ना इतना। ही इज नो मोर, अब वो नहीं बचे हैं, ही इज नो मोर, और कैसे नहीं बचे हैं, शाइन करते हुए सड़क bridge cycle for school girls, school girls hero. तो इनको एक ना उपाधि दी गई थी इनको बिहार में, क्या थी इनकी उपाधि, एक तो सड़क थी, है ना, और साइकिल देते थे स्कूल गर्ल्स को, तो इस तरह के काम करते थे, ब्रिज बनाते थे, सड़क बनाते थे, है ना। तो कह रहा अब वो साइकिल स्कूल हीरो सड़क हीरो वो जो है नो मोर, अब वो बचे नहीं है। और कब के, 2010 के। अच्छा वो कौन आदमी था, ये वाला आदमी कौन था, who restored the authority of the state, जिसने रिस्टोर किया था स्टेट की अथॉरिटी को, स्टेट की पावर्स को। तो इनसे पहले स्टेट्स की अथॉरिटी बहुत कम हो गई थी, गुंडा राज था ऐसा कहा जाता है लालू जी के टाइम में, लालू, लालू प्रसाद यादव के टाइम में। तो इन्होंने नीतीश कुमार ने आकर के इंफ्रास्ट्रक्चर को सुधारा और स्टेट की जो अथॉरिटी को रिस्टोर किया, बहाल किया, है ना। सिंपल सेंटेंस है। कह रहा और द सुशासन बाबू ऑफ 2015 whose halo had dimmed but who was widely acknowledged still to be the leader who works. कह रहे या फिर वो सुशासन बाबू 2015 का, 2015 में चुनाव में इनको सुशासन बाबू बोला गया होगा, है ना। कह रहे या फिर 2015 के चुनाव का सुशासन बाबू, अच्छा राज करने वाला ऑफिसर, है ना, जिसकी हेलो जो थी, जिसकी जो ग्लो था, हेलो का मतलब होता है ग्लो, इस वर्ड को मैं समझाऊंगा अभी, जिसका ग्लो अब डिम कर चुका था, लेकिन जो था वाइडली एक्नॉलेज, हर तरफ माना जाता था अभी भी स्टिल, और क्या वो वाला नेता जो वर्क करता है, जो एक्चुअल में काम करता है। तो 2015 में इनकी हेलो कम हो चुकी थी, लेकिन उसके बाद भी पब्लिक 2015 में क्या बोलती थी, यही सुशासन बाबू है, चाहे इसकी गरिमा कम हो गई हो, लेकिन ये अकेला ऐसा लीडर है जो आज भी काम करने के लिए तैयार है बिहार में, है ना। बाकी सब काम नहीं करते हैं, चोरी करते हैं। अब इस वर्ड को देखना, हेलो को, इसको याद करना है ना, ऐसे देखो, आपने महाभारत रामायण अगर टीवी में देखी हो तो कृष्ण जी के पीछे, राम जी के पीछे, बड़े बड़े भगवानों के पीछे एक ग्लो रहता है, है ना। उनका नाम होगा, मतलब उनका फेस होगा और पीछे ग्लो रहेगा उनके, ब्रह्मा जी के पीछे, विष्णु जी के पीछे। उस ग्लो को इंग्लिश में बोला जाता है हेलो। ये हेलो नहीं है, ये हेलो अलग होता है, ये हेलो है। हेलो का मतलब होता है ग्लो, ये इसको ऑरा भी बोलते हैं, किसी का ग्लो या उसकी ऑरा, है ना। तो अब इसके आसपास वो हेलो या वो ऑरा जो है 2015 में नहीं बचा था। चलो आगे बढ़ते हैं।
अब ये अगला सेंटेंस वास्तव में आपको ना थोड़ा सा वो करेगा, चैलेंज करेगा, ध्यान से देखना। कह रहा है this in a state where circumstances of Lalu Raj had conspired to make development the forsaken end of a pessimistic binary. समझना इस सेंटेंस को। कह रहे ये ऐसी एक स्टेट में, ये एक ऐसे राज्य में है जहां पे हालात जो थे ना लालू राज के, उन्होंने कंस्पायर किया था, पूरी साजिश की थी। कॉन्स्पिरेसी, कॉन्स्पिरेसी क्या होती है? साजिश। कंस्पायर करना मतलब साजिश करना। एक ऐसे स्टेट में जहां लालू के राज ने पूरी साजिश कर दी थी कि डेवलपमेंट को वो एक फॉरसेकन एंड बना देंगे, डेवलपमेंट को, विकास को वो एक ऐसा सिरा बनाएंगे, एंड बनाएंगे जो फॉरसेकन होगा, जिसको सब अबेंडन कर देंगे, जिसको सब इग्नोर कर देंगे, है ना। अच्छा, सिरा किसका? एक ऐसी पैसिमिस्टिक बाइनरी का, एक ऐसे निराशावादी बाइनरी का, जुगलबंदी का, निराशावादी जुगलबंदी है ना, बाइनरी, जो कि है सामाजिक न्याय वर्सेस विकास, है ना, सामाजिक न्याय और विकास के बीच की जुगलबंदी, सोशल जस्टिस वर्सेस डेवलपमेंट। इनके से सिनोनिम भी लिख दिए, मतलब इसका ट्रांसलेशन भी कर दिया है। सामाजिक न्याय मतलब सोशल जस्टिस और विकास मतलब डेवलपमेंट। तो लालू के राज में क्या हुआ था? लालू ने बोला था अभी विकास को तो तुम भूल जाओ, ये तो होता ही नहीं है बिहार में, है ना। मतलब उसने ऐसा अपना राज दिखाया था जिसमें विकास तो होता नहीं था, बस सोशल जस्टिस को उसने अच्छा करने की कोशिश की थी, पिछड़ी जातियों को आगे लाने की कोशिश की थी। तो कह रहा ऐसे एक बिहार के अंदर लालू राज वाले में जहां पे डेवलपमेंट को फोर सेकंड माना गया है, डेवलपमेंट को इग्नोर किया गया हमेशा, सोशल जस्टिस के सामने लोग डेवलपमेंट को भूल जाते हैं। समझ गए सेंटेंस को? वर्ड देखने वाला अच्छा है ये, कौन सा? फोर सेकंड। जब आप किसी चीज को फोरसेक करते हैं ना, अब उसको इग्नोर करते हैं, भूल जाते हैं, अबेंडन कर देते हैं, डिजर्ट कर देते हैं। चारों का मतलब है किसी चीज को जो है ना ध्यान देना बंद कर देना। डिजर्ट करना मतलब किसी को धोखा दे देना, किसी को बीच रास्ते छोड़ देना। तो इन्होंने डेवलपमेंट को बीच रास्ते छोड़ दिया था, धोखा दे दिया था। चलो आगे बढ़ते हैं। एक्चुअल में ये सेंटेंस अभी अधूरा है, ये पूरा होगा कहां जाकर के, आ, अपने जो है नेक्स्ट पेज पे। इसी के साथ रैप अप करेंगे अपने आज के छोटे से सेशन को। सभी को मैं फिर से इनकरेज करूंगा, इस काम को आप हर रोज करें। दस मिनट दें, पंद्रह मिनट दें, कुछ नहीं बिगड़ेगा, पर दस पंद्रह मिनट में आप बहुत इंप्रूव करेंगे, ये मेरा आपसे वादा है। जरूर से एक लाइक और एक शेयर देना वीडियो को। और हाँ, खबरी ग्रामर क्रैश कोर्स को जरूर से जाके फॉलो करें। छह ऑडियोज आ चुकी हैं, अभी ज्यादा निकला नहीं है, तो आप शुरू की छह भी सुन सकते हैं ऑडियोज को आधे घंटे में, और आगे की सारी ऑडियोज भी आपको मिल जाएंगी खबरी ऐप पे। मुलाकात लूंगा कल की वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग आउट।